नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। अगर आप Options में ट्रेड करते हो तो आज का वीडियो आपके लिए, क्योंकि आज मैं आपको ऑप्शन का इंडिकेटर बताने जा रहा हूँ, किस प्रकार से ये इंडिकेटर काम करता है, कैसे आपको सिग्नल्स मिलते हैं और किस प्रकार का क्राइटेरिया आपको फॉलो करना है कंफर्म परफेक्ट कॉल को लेके। तो ये सारी बातें हम इस वीडियो में आज देखने जा रहे हैं। तो यहाँ पे आज मैं आपको banknifty का कॉल साइड और पुट साइड दोनों का व्यू बताने जा रहा हूँ फ्राइडे के दिन। तो सबसे पहले banknifty का 47,800 का कॉल चेक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पूरे दिन आपको एक ही कॉल मिला था और ये मॉर्निंग के सेशन का कॉल बना था। कंफर्म परफेक्ट ये कॉल था, इसने आपको टारगेट दिए। तो ये था कॉल साइड का व्यू। और अगर हम पुट साइड की बात करें तो पुट साइड में मॉर्निंग में आपको कोई भी कॉल नहीं मिला। आफ्टरनून में एक कॉल जनरेट हुआ था, ये भी एक कंफर्म परफेक्ट कॉल था, इसने आपको तीनों टारगेट दिए, ठीक है। और उसके बाद आप अगर चेक करें तो यहाँ पे दोबारा आपको एक कॉल जनरेट हुआ था अराउंड ढाई बजे के आसपास, लेकिन ये कॉल परफेक्ट नहीं माना जाएगा, इसमें आपको ट्रेड नहीं करना है, ठीक है। तो इस तरह से कॉल साइड पुट साइड का व्यू था। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि किस प्रकार के कॉल कंफर्म परफेक्ट होते हैं जिसमें आपको ट्रेड करना है और क्यों हमें फेक कॉल में ट्रेड नहीं करना है, इसका भी मैं आपको रीज़न बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम एनालाइज करेंगे कंफर्म परफेक्ट कॉल। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो जब भी स्ट्रैटेजी आपको सिग्नल्स देती है तो आपको ग्रीन कलर्स के एरो देखने को मिलते हैं। इनका इंडिकेशन बाइंग का बनेगा, आपको end of the candle trade करना है, मतलब जिस भी कैंडल पे ये कॉल जनरेट होता है उसके क्लोजिंग पे आपको काम करना है। अब ये क्लोजिंग ऑफ द कैंडल आपको पता कैसे लगता है, तो उसके लिए यहाँ पे क्लोजिंग टाइमर दिया है। यहाँ पे जैसे आपको 10 या 20 सेकंड्स बाकी रहेंगे क्लोजिंग को, तब आपको कुछ कंफर्मेशन लेना होता है, उसके बेस पे आपको पता चलता है कि कॉल कितना कंफर्म है, कितना श्योर है, और उसके बाद आप टर्मिनल पे जाके आपके trade Execute कर सकते हो।
New period. New period.
तो ये कौन से पैरामीटर्स है जो आपको एनालाइज करने होते हैं। तो सबसे पहला पैरामीटर आपको देखना है वॉल्यूम। वॉल्यूम यहाँ पे ग्रीन होना चाहिए। सेकेंड थिंग आपको देखनी है बायर्स का परसेंटेज सेलर से ज़्यादा होना चाहिए।
New period.
थर्ड थिंग आपको कैंडल का कलर देखना है, ये ग्रीन में रहे। और लास्टली आपको देखना है यहाँ पे जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है येलो कलर से आप देख पा रहे हो, ये हमारे कैंडल के नीचे होना चाहिए। तो ये सारे पैरामीटर्स अगर कोई कॉल फॉलो करता है तो वो कॉल कंफर्म परफेक्ट माना जाता है और ऐसे ही कॉल्स में आपको ट्रेड करना है, ठीक है। तो आप चेक कर सकते हो ये भी एक कंफर्म परफेक्ट कॉल था और इसमें आपको तीनों टारगेट मिले। अगर इस कॉल की हम बात करें तो यहाँ पे आपको जो एंट्री मिली है 344.10 के रेट से, फर्स्ट टारगेट आपका 370 का था, सेकंड था 390 का और थर्ड यहाँ पे आपका टारगेट बना है 448 का। और इजीली आप अगर चेक करें तो थर्ड टारगेट यहाँ पे इजीली अचीव हुआ है। और उसके बाद जो हाई आपको देखने को मिला, आप यहाँ पे हाई चेक कर सकते हो 460.75 का। तो परफेक्ट ये कॉल था, परफेक्टली आपको targets मिले, ठीक है। सो कॉल साइड का व्यू आपने चेक किया, पूरे दिन में आपको एक ही सिंगल कॉल मिला था जो कंफर्म परफेक्ट था और इसने आपको targets भी दिए। अब बात करेंगे हम पुट साइड की।
तो आप अगर चेक करें तो मॉर्निंग का मार्केट यहाँ से स्टार्ट हुआ, आपको पहला कॉल यहाँ पे जनरेट हुआ था, ये आया था अराउंड बारह बज के चालीस मिनट को, कंफर्म परफेक्ट ये कॉल था। आप अगर यहाँ पे पैरामीटर्स मैच करो तो ग्रीन वॉल्यूम था, 81% बायर्स थे, कैंडल ग्रीन थी और स्टॉप लॉस लाइन भी आपकी नीचे थी, तो कंफर्म परफेक्ट ये भी कॉल माना जाएगा। और यहाँ पे भी आप अगर चेक करें तो 293.65 की आपकी एंट्री बनी है। फर्स्ट टारगेट 316 का था, सेकंड था 333 का और थर्ड आपका बना 382.60 का। इजीली आप चेक कर सकते हो, तीनों टारगेट मिले और जो हाई मिला है आपको 474.65 का। सो इस तरह से यहाँ पे भी आपको तीनों टारगेट मिले। उसके बाद आपको सेकंड कॉल जनरेट हुआ था, आप चेक कर सकते हो अराउंड दो बज के चालीस मिनट को, लेकिन ये एक कंफर्म परफेक्ट कॉल नहीं माना जाएगा क्योंकि आप अगर चेक करो तो यहाँ पे जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है ये आपके कैंडल के ऊपर है, तो ये हम फेक कॉल कंसिडर करेंगे और ऐसे कॉल में आपको स्ट्रिक्टली ट्रेड नहीं करना है, ऐसे कॉल आपको अवॉइड करके चलने हैं, ठीक है।
New period.
सो अगर हम पुट साइड की बात करें तो पुट साइड आपको टोटल दो कॉल मिले, दो में से एक कंफर्म परफेक्ट था, इसमें भी आपको टारगेट मिला है, और सेकंड जो फेक कॉल था इसमें भी आपको टारगेट देखने को मिला, लेकिन ऐसे कॉल आपको ट्रेड नहीं करना है, ऐसे कॉल रिस्की माने जाएंगे।
New period.
सो उस हिसाब से आप अगर banknifty के कॉल साइड पुट साइड का व्यू चेक करें तो दोनों में आपको एक परफेक्ट कॉल मिला है कॉल साइड और परफेक्ट कॉल मिला है पुट साइड, तो मतलब टोटल आपको दो कॉल मिले banknifty में कॉल साइड पुट साइड मिला के, और दोनों कंफर्म परफेक्ट थे जिसमें आपको तीनों टारगेट मिले। तो इस तरह से ये हमारी कंफर्म परफेक्ट कॉल की स्ट्रैटेजी है जो आपको प्रॉपरली एडवांस वे में गाइडेंस प्रोवाइड करवाती है। एडवांस इंडिकेटर्स ये यूज़ होते हैं जिसमें आपको काफ़ी परफेक्शन मिलता है सिग्नल्स को लेके, और ये सिग्नल्स आपको 90% के एक्यूरेसी देते हैं फर्स्ट टारगेट के बेस पे, जहां पे आप 8% का प्रॉफिट इजीली बुक कर सकते हो। तो आपको अगर इस स्ट्रैटेजी का लाइव डेमो देखना रहे तो प्लीज़ स्क्रीन पे दिए नंबर पे आप मुझे कांटेक्ट करें, व्हाट्सएप करें। डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट के लिंक भी मिल जाएंगी, वहाँ जाके भी आप रजिस्टर करो ताकि हमारा एग्जीक्यूटिव आपको कॉल करेगा और ये स्ट्रैटेजी का लाइव डेमो अरेंज करवा देगा। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और इसी प्रकार के वीडियोस आगे भी देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। Thank you for watching, bye.